दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताऊंगी बहुत ही सुंदर latkan कैसे बनाएं। आज के वीडियो में आपको latkan के बारे में बता रही हूँ। तो देखिए, मैंने एक डोरी बनाई है, कपड़े की डोरी बनाई है और देखिए दो पीस मैंने इस तरह के स्ट्रेट लिए हैं। अभी आपको साइज़ बता देती हूँ। तो देखिए जो ये, ये थोड़ा कम है, इसकी चौड़ाई साढ़े तीन इंच है, तो इतनी हमको लंबाई नहीं चाहिए, हम इसमें से कट करेंगे। और जो दूसरा पीस है वो भी चार इंच है चौड़ाई जो है, तो इसमें से हम डिज़ाइन देंगे और इसमें से कैप बनाएंगे। इसको साइड में रख देते हैं। और देखिए एक और पीस लिया है, ये चौकोर है, इसका साइज़ बता देती हूँ। देखिए छः इंच लिया है, चौड़ाई लंबाई बराबर है। तो देखिए सबसे पहले हम इस पीस को इस तरह से फोल्ड कर लेंगे क्रॉस में। और देखिए जो ये पीस लिया है हमने, तो हमारी जो ये डिज़ाइन है, तो डिज़ाइन को हम इस तरह से यहाँ पर एक फोल्ड कर देते हैं, सिर्फ फोल्ड करके यहाँ पे इस तरह से स्टिच कर देंगे। देखिए स्टिच करेंगे और उसके बाद फिर इसको लेस लगा के डिज़ाइन करेंगे। तो देखिए एक डिज़ाइन लेस लिए मैंने, देखिए मल्टी कलर है, और इस लेस को हम यहाँ पर ही स्टिच कर देते हैं जो हमने सिलाई डाली है। सिलाई इसलिए डाली थी कि वो कपड़ा सेट हो सके। सिलाई हमने कंप्लीट कर लिया। अभी इसको उल्टा कर लेते हैं। तो जो हमारी ये शेप है, इस शेप में रखेंगे जो एक्स्ट्रा कपड़ा ये हमने कट कर दिया है। एक डोरी लिया, रेड बनाई है जैसे मैंने बताया आपको कपड़े की। इस डोरी को हम यहाँ पे स्टिच कर देते हैं पहले इस तरह से स्टिच कर दिए। अभी जो ये पार्ट है, हम इन पार्टों को यहाँ पे इस तरह से सेट कर लेंगे, दोनों साइड के पार्टों को। देखिए तो देखिए यहाँ पर लॉक कर दिया है। अब इस पार्ट को हम इस तरह से पलट देंगे। अभी यहाँ से लेके यहाँ तक हम मार्किंग करते हैं। तो देखिए इस तरह से बीच में हमने फोल्ड कर लिया है और यहाँ से लेके टू इंच तक यहाँ पर मार्किंग करके और क्रॉस में सिलाई डाल देंगे। सिलाई डाल दिया है, एक्स्ट्रा क्लॉथ को कट कर देते हैं, काट देंगे। तो देखिए अभी हम कैप के लिए कपड़ा कट कर लेते हैं। तो देखिए इसका आधा पीस ले लेते हैं, इतने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए ये पीस मैंने चार इंच चौड़ा चार इंच लंबा चौकोर पीस ले लिया है और इसको इस तरह से फोल्ड कर देते हैं। ये हाफ इंच छोड़ने के बाद स्टार्ट करते हैं स्टिचिंग।
तो देखिए जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको कट कर देखिए अभी हमने कैप को पलट दिया है तो कितना सुंदर हमारा ये डिज़ाइन बनकर तैयार हो गया है। तो आप इस आसान तरीके से सुंदर सा latkan बना सकते हैं।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल SUBSCRIBE करें। Thank you.